Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बात करने वाले हैं रॉयल एनफील्ड की दासो बाइक एस जी छः सौ पचास की, जो कि हाल ही में लॉन्च हुई है। ये अपने ग्राहकों के लिए एक बड़ी सौगात लेकर आई है। कंपनी ने इसका नाम एस जी छः सौ पचास ई आई सी एम ए दिया है। कंपनी ने अपनी एक सौ बीसवीं वर्षगांठ का जश्न मनाते हुए इसे लॉन्च किया है। इस कॉन्सेप्ट बाइक से पता चलता है कि यह रॉयल एनफील्ड की ही छः सौ पचास C C sibling bike Interceptor 650 और कॉन्टिनेंटल जी टी छः सौ पचास के साथ शामिल हो जाएगी। ये बाइक अपनी ओल्ड स्कूल एनालॉग एरा और आधुनिक डिजिटल युग का ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन देती है। रॉयल एनफील्ड एस जी छः सौ पचास इसमें पॉलिश एल्यूमिनियम फ्रंट डिज़ाइन मिल जाती है। इसके फ्यूल टैंक पर एक डिजिटल ग्राफिक मिल जाता है। कंपनी ने इसके हेडलैम्प में एक एलईडी यूनिट और integrated LED day time running light दी हैं, जिसमें एल्यूमिनियम हेडलैम्प क्लस्टर के दोनों सिरों पर स्टिक एलईडी टर्न इंडिकेटर दिए हैं। यह है dual pond instrument instrument cluster के साथ आता है। इसमें रेट्रो थीम वाली टेललाइट भी दी गई हैं। इसका फ्यूल टैंक एक ठोस एल्यूमिनियम ब्लॉक से बनाया गया है और कंपनी ने इसमें एक चौड़ी सीट लगाई गई है, जो कि खुद की कंपनी के वहाँ से ही हाथों से सिला गया है और ऊपर की तरफ से काले कवर से उसे प्रोफेशनली ढक दिया गया है। इसके फ्रंट के मडगार्ड में क्रोम फिनिशिंग दी है और जबकि रियर मडगार्ड में ब्लैक थीम कंपनी की तरफ से लगाई गई है। इसके अलावा wheel rims integrated ABS, new look में डिजाइन किए गए ब्रेक कैलिपर और फ्रंट ब्रेक में डिस्क दिए गए हैं। इसमें twin rear shock absorber company ने दिए हैं अब की बार नए इस जी टी छः सौ पचास मॉडल में, और इसके एग्जॉस्ट साइलेंस को पूरा ब्लैक रंग दिया गया है। कंपनी ने इसमें जी टी छः सौ पचास सी सी इंजन दिए हैं, जो कि सैंतालीस बी एच पी की पावर और बहत्तर एन एम का टॉर्क जनरेट करता है। जी हाँ दोस्तों, हाँ तो दोस्तों कैसी लगी आपको न्यू जी टी छः सौ पचास इंजन वाले रॉयल एनफील्ड वाली बाइक? हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारा चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो। धन्यवाद दोस्तों।